दोस्तों, अगर आप परेशान हो रहे हैं कि आपने अभी तक दिल्ली यूनिवर्सिटी में एडमिशन नहीं लिया है तो आप लोगों के लिए एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। जो भी पीजी और यूजी यानी कि अंडर ग्रेजुएशन में या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन में एडमिशन लेना चाहते हैं फर्स्ट ईयर में, तो उन लोगों के लिए जो एडमिशन डेट है वो एक्सटेंड हो गई है और वो एक्सटेंड होकर 20 अक्टूबर 2024 तक हो गई है। उसका मैं आपको दिल्ली यूनिवर्सिटी की जो वेबसाइट है वहीं पर आपको नोटिस दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप देख रहे हो, यहाँ पे लिखा हुआ है notice regarding extension of last date. मैं सिर्फ इसके अंदर लास्ट डेट की बात नहीं करने वाला, मैं ये भी बताने वाला हूँ कि जो बच्चे फर्स्ट ईयर में एडमिशन ले चुके हैं या फिर जो एडमिशन लेने वाले हैं उनके एग्ज़ाम कब होंगे, ठीक है। और इसके अलावा जो बाकी सेमेस्टर के स्टूडेंट्स हैं उनके एग्ज़ाम्स कब होने वाले हैं वो भी इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो एंड तक आप बने रहना, सारी इन्फॉर्मेशन आपको काम की है और वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपके काम ज़रूर आएगी। तो सबसे पहले तो ये जो इनका नोटिस है, इस नोटिस में आप साफ-साफ देख सकते हो जो भी एस ओ एल के स्टूडेंट्स हैं उन लोगों के लिए जो जुलाई अगस्त वाला सेशन था, ठीक है, वो अब एक्सटेंड होकर यहाँ पे 20 अक्टूबर तक उसकी लास्ट डेट हो चुकी है। तो यानी कि 20 अक्टूबर तक पेमेंट करके आप एडमिशन को ले सकते हैं। ये जो लास्ट डेट है वो एक्सटेंड हो गई है, तो ये 20 अक्टूबर हो चुकी है। तो इसकी जो पेमेंट है वो ट्वेंटी अक्टूबर तक आप कर सकते हैं। इसके अलावा अगर मैं आपको दूसरा नोटिस दिखाऊं जहाँ पे मैं इनका एकेडमिक जो कैलेंडर है जिसमें पूरे साल आपके जो एग्ज़ाम्स हैं वो कब होने वाले हैं, कैसे होंगे, तो दोस्तों ये है दिल्ली यूनिवर्सिटी का एकेडमिक कैलेंडर, इसको आप देख सकते हैं। तो ये जो एकेडमिक कैलेंडर है 2023 में रिलीज़ हुआ था और इसमें प्रॉपरली आपको बताया हुआ है कि कब आपके एग्ज़ाम्स होने वाले हैं और किस त, किस टाइम पर आपको हर एक सेमेस्टर के एग्ज़ाम के लिए प्रिपरेशन करना है। तो यहाँ पर देखो क्लासेस के बारे में लिखा हुआ है, तो क्लासेस के बारे में लिखा है कि 16 अगस्त से क्लासेस जो हैं वो आ, बता दी जाएंगी कि बच्चों की क्लासेस कंडक्ट हो रही है। लेकिन अभी जो एस ओ एल के स्टूडेंट हैं उनके जो एडमिशन डेट है वही एक्सटेंशन होकर अक्टूबर हो गई है, तो वो बच्चे क्लासेस के लिए अभी बात यहाँ पे ना करें, क्योंकि पहले आप एडमिशन ले लें उसके बाद फिर आपकी क्लासेस लगेंगी। इसके अलावा मेन जो आपको यहाँ पे समझना है ना वो है आपका थ्योरी एग्ज़ाम। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, मैं आपको मार्क करके दिखा देता हूँ कि कहाँ पर थ्योरी एग्ज़ाम की यहाँ पे बात हो रही है। तो ये आप देखेंगे ना, ये वाला जो पोर्शन है ये, तो यहाँ पे थ्योरी एग्ज़ाम की बात हो रही है और वो है थर्टीन December, यानी कि तेरह December 2023 से आपके जो थ्योरी एग्ज़ाम है वो स्टार्ट हो जाएंगे। और ये कौन से सेमेस्टर के स्टूडेंट की मैं बात कर रहा हूँ, सेमेस्टर वन, थ्री, फोर और सेवन। ये जितने भी बच्चे हैं आप देख सकते हैं, अगर आप सेमेस्टर वन में आपने एडमिशन लिया है, इसके अलावा अगर आप semester three, four, sorry semester three, five और सेवन के एग्ज़ाम देने वाले हैं तो उनके जो एग्ज़ाम कंडक्ट होंगे वो December के महीने में होने वाले हैं। तो आपके पास करीब करीब दो महीने बचते हैं अपने एग्ज़ाम की प्रिपरेशन के लिए। इसके अलावा अगर हम बात करें सेमेस्टर टू के एग्ज़ाम आपके कब होंगे, तो उसका भी आइडिया यहाँ पे आपको मिल जाएगा। आइडिया क्या है, ये क्लैरिटी है कि इसी मंथ में आपके एग्ज़ाम होने हैं। तो जो भी semester two, semester four, semester six और सेमेस्टर एट जो बच्चे इन सेमेस्टर के एग्ज़ाम देने वाले हैं उनके जो एग्ज़ाम्स होंगे तो उसके बारे में भी हम यहाँ पे इनकी जो थ्योरी एग्जामिनेशन डेट है वो देख सकते हो आप, मई के महीने में नौ मई से कंडक्ट होंगे ये एग्ज़ाम्स। तो दिल्ली यूनिवर्सिटी में जो एग्ज़ाम कराने का पैटर्न होता है ना, वो कुछ इस तरीके का ही होता है। एक चलता है ऑड सीरीज़ में, यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑड सीरीज़ में आ, आ, क्या कहते हैं एग्ज़ाम का पैटर्न है semester one, semester three, semester five और सेमेस्टर सेवन। तो ये सारे ऑड सीरीज़ के सेमेस्टर्स हैं, ये December में कंडक्ट होते हैं। और इसके अलावा अगर हम इवन सेमेस्टर सीरीज़ देखें, सेमेस्टर टू, फोर, सिक्स, एट, ये आपके कंडक्ट होते हैं मई के महीने में। तो इस तरीके से यहाँ पे आपको आइडिया लग गया होगा कि आपके एग्जाम्स कब होने वाले हैं। तो सबसे पहले जो बच्चे सेमेस्टर वन, थ्री, फाइव और सेवन में हैं उनके एग्ज़ाम December में स्टार्ट हैं, दो महीने एग्ज़ाम के लिए बचते हैं। तो हमने भी अपने चैनल पे कई वीडियोस बनाए हुए हैं, तो आप उनसे भी हेल्प ले सकते हैं अपने एग्ज़ाम्स के लिए। इसके अलावा अगर आपको कोई डाउट है तो आप कमेंट कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक शेयर करें। मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में। Bye bye and wish you all the very best.